Hello everyone, welcome back to my channel Riddhi Official Zone. आज के इस वीडियो में Environment Education के कुछ Most Important Question हैं जो कि आपके Exam 2021 में काफ़ी हद तक बेनिफिशियल करेगा। और ये टॉप 30 या 35 क्वेश्चन जो आज की वीडियो में आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगी, ये वीडियो में अगर आपने इतने क्वेश्चन अच्छे से कर लिए तो काफ़ी हद तक आपके पेपर इन्हीं में से आएंगे, ये मैं आपको श्योरिटी बता रही हूँ। वर्ड में चेंजेस आ जाएंगे, बाकी इससे बाहर कुछ नहीं पूछा जाता है, लाइनें आ जाती हैं, बाकी आप लोग काफ़ी हद तक इससे रिलेटेड पेपर मैच कर लीजिएगा। तो वीडियो को मोस्ट इंपॉर्टेंट एक चीज़ और बता देती हूँ, यहाँ पे मैंने हिंदी इंग्लिश दोनों में आप लोगों को डिस्क्राइब कर रखा है तो आप लोगों को दिक्कत नहीं आएगी, तो आप लोग देख लीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और इसकी pdf के लिए आप मुझे Telegram पे फॉलो कर लेना Riddhi Official Zone से, और अदरवाइज लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दे दूंगी। और जिसका लिंक ओपन नहीं होता तो दोस्तों उसके पास Telegram चैनल का आप लोग डाउनलोड करने के बाद आप लोग pdf प्रोवाइड कर सकते हैं, क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट्स के मैसेज आते हैं कि मैम लिंक ओपन नहीं हो रहा है, तो लिंक इसीलिए ओपन नहीं होगा, या तो आपका Telegram पे चैनल पे कोई मिस्टेक होगी, आप लोग चेक कर सकते हैं एक बार। अदरवाइज लिंक पे क्लिक करने के बाद Telegram चैनल आ जाएगा। नॉर्मली आप लोग Riddhi Official Zone सर्च मार लीजिएगा। तो आपका Most Important Question इनमें से जो आ रहा है ये वो क्वेश्चन डिस्कस कर लेती हूँ। उसके बाद मैंने Environment Education के आपकी प्लेलिस्ट यानी कि प्लेलिस्ट बनाऊंगी और आपके लिए क्लास 1 से स्टार्ट हो गई है, तो उसके लिए जो Most Important Question आप लोग के साथ डिस्कस करूंगी और उसको एक्सप्लेन भी किया हुआ है मैंने, तो आप लोग वीडियो अगर नए हैं मेरे चैनल पर तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। सबसे पहले देख लेते हैं जो Most Important Question आपके एग्जाम में आता है तो वो होता है डिफाइन इन्वायरमेंट, यानी कि पर्यावरण के ऊपर सबसे Most Important Question आता है। Explain various component of environment, environment के कंपोनेंट पूछे जाते हैं, and also describe the types, characteristics and scope of environment, right. उसके बाद दूसरा क्वेश्चन जो आता है वो आपका आता है write the meaning of environment. Environment की मीनिंग बहुत अच्छे से कर लीजिएगा। Describe the biotic and abiotic component of environment, ये दो क्वेश्चन का आपको एक्सप्लेनेशन मेरे चैनल पर जो नेक्स्ट वीडियो आएगी वो आपको एक्सप्लेन हो जाएगी दोस्तों, तो वो लोग आप वीडियो को देख लीजिएगा, जिसमें कि अगर शायद मैं इससे पहले ही अपलोड कर चुकी हूँ, नहीं तो इसके बाद ज़रूर वो वीडियो अपलोड होगी जिसमें आपको इन्वायरमेंट से रिलेटेड जितने आते हैं meaning, definition, components, types, characters की स्कोप, सबके सबका उसमें आंसर मिल जाएगा आप लोगों को। नेक्स्ट है आपका question number 3, describe various teaching strategies for spreading environmental awareness. याद रखिएगा एनवायरमेंटल अवेयरनेस लिखा है तो ये अलग क्वेश्चन होगा, ये भी आपकी Important Question आपके एग्जाम में आता है। ये सारे के सारे अभी स्टार्टिंग के जो क्वेश्चन है ये लॉन्ग क्वेश्चन के लिए आपका इंपॉर्टेंट बता रही हूँ। और वैसे भी अगर आपके शॉर्ट में आता है तो नॉर्मली बोल दिया जाता है कि आपको टाइप्स ऑफ एनवायरनमेंट डिस्क्राइब करना है, तो 4 नंबर के अकॉर्डिंग आप लोग उसके टाइप्स को डिस्क्राइब कर दीजिएगा। अदरवाइज एनवायरनमेंट में इससे ज़्यादा आप लोगों को पढ़ने की नीड नहीं होगी। नेक्स्ट जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक स्टार्ट होता है वो होता है इकोसिस्टम।
या तो आपको पहला क्वेश्चन एनवायरनमेंट या इकोसिस्टम पे जरूर देखने को मिलेगा, या तो इसके इंटरनल चॉइस में आपस में ये दोनों ही क्वेश्चन होंगे। नेक्स्ट है write the component and feature of ecosystem. तो जब आप इकोसिस्टम का टॉपिक करेंगे तो कंपोनेंट और फीचर जरूर कर लीजिएगा, नहीं तो मैं जो क्लास लेकर आ रही हूँ अब एनवायरनमेंट से रिलेटेड, उनमें ये सारे के सारे टॉपिक मैं एक्सप्लेन कर दूंगी। उसके लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। नेक्स्ट है fifth, describe the structure, function and components of ecosystem. आप इकोसिस्टम के स्ट्रक्चर, फंक्शन और कंपोनेंट्स को भी बहुत अच्छे से कर लीजिएगा, मोस्ट है क्योंकि इसका सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाता है। सिक्स्थ है describe the feature of environmental awareness through environmental education for secondary school education. ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है लॉन्ग क्वेश्चन के लिए। सेवन्थ आपका है who has coined the term ecosystem. ये क्वेश्चन मैंने आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर से लिखा हुआ है क्योंकि ये आपके वेरी शॉर्ट में आया हुआ था और ये इंपॉर्टेंट भी है, रिपीट हो सकता है। तो एक नंबर के लिए आप लोग ये बात लिख सकते हैं कि इकोसिस्टम किसके द्वारा आया था या किसने कॉइन किया था, तो आप लोग वहां पे लिख लीजिएगा। टीजे टीजे तांसले शायद है इसका आंसर, तो अदरवाइज इसका सबके सब मैं डिटेल में आपको बता दूंगी, तो इसका आंसर भी आप कर लीजिएगा, जिससे कि अगर वेरी शॉर्ट में आएगा तो आपके एक नंबर इसमें श्योरिटी हो जाएगी। Most Important question ये भी है। अदरवाइज आप इकोसिस्टम का टॉपिक करेंगे तो स्टार्टिंग में पहली लाइन ही आप डिस्क्राइब कर सकते हैं। एट्थ है what do you understand by food chain and food web. Unit one का मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये तीनों टॉपिक ही आपके एग्जाम में देखने को मिलेंगे। Explain the factor of affecting food chain and food web. तो आप फूड चेन और फूड वेब का डिफ्रेंशिएट भी कर लीजिएगा और उनके मीनिंग डेफिनेशन के साथ उसके फैक्टर भी कर लीजिएगा। नेक्स्ट है नाइन्थ देख लेते हैं। वन इंपॉर्टेंट थिंग, यहाँ पे हिंदी मीडियम वाले बच्चों का है तो आप लोग अपनी हिंदी देख लेते हैं। अगर कोई मिस्टेक हो गई हो हिंदी की टाइपिंग में तो दोस्तों करेक्शन कर लीजिएगा, थोड़ी सी मिस्टेक हो गई होगी। अदरवाइज आपको यहाँ पे बता देती हूँ मैं जल्दी जल्दी। पर्यावरण की परिभाषा बतानी है, उसके बाद पर्यावरण के विभिन्न घटक का व्याख्या करना है, पर्यावरण के प्रकार, विशेषता और उनके दायरे पे वर्णन करना है। सेकेंड है आपको पर्यावरण के अर्थ के बारे में लिखना है और उसके जैविक और अजैविक घटक, Most Important question है कि बायोटिक और अबायोटिक उसके फैक्टर में पूछ लेता है। पर्यावरण जागरूकता फैलाने के लिए विभिन्न शिक्षण रणनीतियों का वर्णन करना है, ये भी क्वेश्चन आपके लॉन्ग में पूछा जाता है। फोर्थ है पारिस्थितिक तंत्र से आप क्या समझते हैं, उसके घटक और उसकी विशेषता के बारे में लिखने हैं। फिफ्थ है पारिस्थितिक तंत्र की संरचना, कार्य और उसके घटक। ये तीनों आप लोग हिंदी मीडियम वाले बच्चों को बता रही हूँ, अच्छे से कर लीजिएगा। इकोसिस्टम के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे बाहर कुछ नहीं आएगा आपका। सिक्स्थ है माध्यमिक स्कूल शिक्षा के लिए पर्यावरण शिक्षा के माध्यम से पर्यावरण जागरूकता की विशेषताओं का वर्णन करना है। सेवंथ आपको बताना है कि पारिस्थितिक तंत्र शब्द किसने गढ़ा है, यानी कि किसने उसकी रचना की है, उसका नाम बताना है। एट्थ आपको फूड चेन और फूड वेब से आप क्या समझते हैं, खाद्य श्रृंखला और खाद्य जल को प्रभावित करने वाली फूड चेन और फूड वेब पे यहाँ पे मिस्टेक हो गई टाइपिंग पे, अदरवाइज आप समझ गए होंगे खाद्य श्रृंखला और खाद्य जल यहाँ पे आंसर आएगा, तो उसकी आपको डेफिनेशन लिखनी है।
नेक्स्ट मैं आपको बता देती हूँ नाइन्थ, नाइन्थ जो आपका आएगा what do you mean by deforestation, यानी कि आप लोग डिफॉरेस्टेशन का बता सकते हैं। और उसके बाद डिफॉरेस्टेशन जब भी करेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये भी, सारे के सारे इंपॉर्टेंट है, जितने टॉपिक बता रही हूँ इन सब टॉपिक को बहुत अच्छे से क्लियर कर लीजिएगा। अदरवाइज मैं अपनी सीरीज चला रही हूँ उनमें सबको वन बाय वन एक्सप्लेन कर दूंगी आपके एग्जाम होने से पहले ही। Causes and effect and remedies, deforestation के आप लोग को मीनिंग और डेफिनेशन के साथ उसके कारण और उसके प्रभाव और उसके उपचार जरूर कर लेना। टेंथ है आपका what do you mean by energy, ऊर्जा से आप क्या समझते हैं और उसके स्रोतों के बारे में आपको एक्सप्लेन करना है। तो एनर्जी के ये दो टॉपिक अच्छे से कर लीजिएगा। इलेवेंथ का है मोस्ट इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन के हिसाब से है, what are forest resource, write the need of forest conservation, also write the remedies. तो याद रखना दोस्तों रेमेडीज तो आप लोगों के मोस्ट इंपॉर्टेंट है या फिर कंट्रोल है, तो ये सब बहुत ज़्यादा आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। नेक्स्ट है what do you mean by water resources से आप क्या समझते हैं, कर लीजिएगा, क्योंकि ये शॉर्ट में भी नॉर्मली पूछ लिया जाता है या फिर वेरी शॉर्ट में आपको नॉर्मली किसी की भी डेफिनेशन पूछ ली जाती है। कभी-कभी सिर्फ डिफाइन इन्वायरमेंट लिख देते हैं जो आपके वेरी शॉर्ट में क्वेश्चन आते हैं, इकोसिस्टम भी पूछ लेते हैं, आप लोग का फूड चेन भी नॉर्मली पूछ लिया जाता है, या फिर ग्रीन हाउस इफेक्ट, ऐसे काफ़ी हद तक वेरी शॉर्ट के क्वेश्चन आ जाते हैं। थर्टींथ है difference between renewable and non renewable resources, write two renewable sources of energy. Write two लिखा है तो यहाँ पे नॉन रिन्यूएबल भी लिख सकते हैं, एक क्वेश्चन इसमें और ऐड हो सकता है कि दो आपके sources of energy non renewable के भी पूछे जा सकते हैं, तब आपको वहाँ पे बता देना है। नेक्स्ट है आपका fourteen, explain the importance of forest resources. आपको इंपॉर्टेंस भी याद करनी है, यानी कि जब आप फॉरेस्ट का टॉपिक लेके बैठेंगे तो उसका इंपॉर्टेंस, नीड, रेमेडीज, ये सारे के सारे टॉपिक अच्छे से क्लियर कर लीजिएगा। फिफ्टींथ है डिस्क्राइब ग्राउंड वाटर। ऐसे क्वेश्चन सिर्फ नॉर्मली आपके वेरी शॉर्ट में ही देखे जाते हैं, बट कभी-कभी शॉर्ट में नॉर्मल पूछ लिया जाएगा, वैसे शॉर्ट में नहीं आता है, वेरी शॉर्ट में आप लोग ग्राउंड वाटर की डेफिनेशन तो कम से कम करके जाइएगा। सिक्सटीन्थ है write the advantage and disadvantage of forest resources. Forest resources आपका लॉन्ग क्वेश्चन के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट मैंने आपको बता दिया, आप लॉन्ग लॉन्ग क्वेश्चन का इंपॉर्टेंट कर लेंगे तो ऑब्वियसली बात है शॉर्ट में आएगा तो आप लोग ईजिली से उसे एक्सप्लेन कर पाएंगे। तो फॉरेस्ट रिसोर्सेज का जैसे कि आप लोगों ने यहाँ पे देख लिया है कि फॉरेस्ट रिसोर्सेज का डेफिनेशन, उसकी नीड्स, इसके इंपॉर्टेंस, एडवांटेज, डिसएडवांटेज, उसके रेमेडीज, ये सब पांच टॉपिक उसके अंदर आप लोगों को करके जाना है। तो ये हिंदी वाले बच्चों का है, आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, अदरवाइज Telegram चैनल पे मैं pdf आपको प्रोवाइड कर दूंगी। आगे देख लेते हैं सेवनटीन्थ, सेवनटीन्थ है write the meaning and definition of biodiversity. ये सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों, क्योंकि इनके जब आप करेंगे आपके वेरी शॉर्ट में, अ, एमसीक्यू भी पूछे जाते हैं, ट्रू फॉल्स और कभी-कभी फिल इन द ब्लैंक्स भी आ जाते हैं, राइट। तो अपने चैनल पे मैंने Environment Education के अलावा बाकी के अदर सब्जेक्ट्स के भी फुल फॉर्म डाल रखी है और एक वीडियो जो मैं लेकर आऊँगी जिसमें सारी फुल फॉर्म अगर मिला के उतनी ही फुल फॉर्म आप लोगों ने कर ली तो सारे सब्जेक्ट में कोई से भी सब्जेक्ट में आपकी फुल फॉर्म आ गई, उससे बाहर आपको कोई नहीं मिलेगा, ये मैं आपको गारंटी दूंगी, राइट। आप उतने ही फुल फॉर्म को एक बार रीड आउट कर लेंगे, उन्हीं में से एक फुल फॉर्म आपके पेपर में आपको देखने को जरूर मिलेगी। तो एक बार आप लोग उस वीडियो को देखना जरूर, डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे लिंक दे दूंगी, ऊपर नहीं तो आई बटन पे आप लोग देख लीजिएगा। नेक्स्ट है describe the causes of conservation of biodiversity. Biodiversity जब आप करेंगे तो उसके कारण भी जरूर करिएगा। एटीन्थ है आपका explain the term environmental conservation, explain the role of school in environmental conservation. ये भी एक लॉन्ग क्वेश्चन पे बनता है, इसे कर लीजिएगा। नाइनटीन्थ है give the significance of conservation of biodiversity, यानी कि बायोडाइवर्सिटी से मैंने यहाँ पे तीन क्वेश्चन आपसे रिलेट कर दिए हैं, तो आप लोग इसे अच्छे से कर लीजिएगा। नेक्स्ट जो आपका स्टार्ट होता है वो आपका टॉपिक आता है पॉल्यूशन के ऊपर, काफ़ी हद तक इसमें क्वेश्चन बन जाते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको बता देती हूँ किस तरीके के क्वेश्चन आपके पॉल्यूशन में आते हैं। आपसे लास्ट टाइम से लास्ट दो साल पहले एक क्वेश्चन पूछा गया था, define pollution and write the types of pollution, ये एक लॉन्ग क्वेश्चन में पूछा गया था। तो आप लोग यहाँ पे क्या करेंगे, प्रदूषण की डेफिनेशन के साथ साथ परिभाषा के साथ साथ उसके प्रकार लिखेंगे कि कितने प्रकार के प्रदूषण होते हैं या पॉल्यूशन होता है, और उसको एक्सप्लेन करेंगे वन बाय वन करके। अदरवाइज सिंगल आपके लॉन्ग क्वेश्चन में इनमें से जरूर देखेगा, पॉल्यूशन का एक क्वेश्चन आप लोगों को लॉन्ग क्वेश्चन में देखने को मिलेगा। उनमें से ऐसा क्वेश्चन पूछ लिया जाता है जैसे यहाँ पे है twenty one question, what do you mean by air pollution. Air pollution से आप क्या समझते हैं, describe the source of air pollution, उसके सोर्स को बताना है, राइट द कॉज, इफेक्ट या रेमेडीज। मैंने यहाँ पे एक ही क्वेश्चन में ही सारे इसलिए ऐड कर दिए जिससे कि जब आप लोग अच्छे से उस क्वेश्चन को पढ़ेंगे तो उससे रिलेट क्या क्या टॉपिक आपको पढ़ना है आप लोग पढ़ लीजिएगा। अदरवाइज क्वेश्चन में अगर पेपर में आता है तो नॉर्मली सिर्फ इतना ही पूछता है कि आपको मीनिंग बतानी है और उसके बाद या तो सिर्फ सोर्सेज से ख़त्म कर देगा, नहीं तो इनमें से कोई एक टॉपिक उठा के डाल देगा। या राइट जैसे आपको बोल दिया जाएगा what do you mean by air pollution, describe the sources and remedies of air pollution, इतना आपका लॉन्ग क्वेश्चन में ऐड कर देता है। सब कुछ नहीं पूछेगा पर इन्हीं में से कोई भी दो तीन आपको टॉपिक्स मिक्सअप कर देगा। तो जब आप एयर पॉल्यूशन करेंगे तो ये सारे टॉपिक कर लीजिएगा। नेक्स्ट ऐसे ही डिफाइन वाटर पॉल्यूशन आएगा, उसके सोर्सेज करने हैं आपको, कॉजेज, इफेक्ट और रेमेडीज। उसके बाद नेक्स्ट आता है ट्वेंटी थ्री मोस्ट इंपॉर्टेंट, आप थर्मल पॉल्यूशन जरूर करके जाइएगा। एग्जाम में सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला क्वेश्चन अगर होता है तो वो एयर और थर्मल या न्यूक्लियर पॉल्यूशन पे सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आता है। बाकी के टाइप्स भी पॉल्यूशन के पढ़ लीजिएगा, बट ये वाला क्वेश्चन आप लोग इंपॉर्टेंट है। थर्मल वाला आपको शॉर्ट वेरी शॉर्ट कहीं ना कहीं जरूर देखने को मिलेगा। तो इन सब क्वेश्चनों को बहुत अच्छे से करिएगा दोस्तों। Describe the sources, effect, causes and remedies. Remedies सबके पूछे जाएंगे और हाउ टू कंट्रोल पॉल्यूशन भी पूछा जाता है, एक क्वेश्चन ये जरूर पूछा जाएगा, तो ये क्वेश्चन में ऐड कर लीजिएगा। ट्वेंटी फोर है describe the causes of soil pollution and sound pollution. इन दोनों के कारण भी आप पढ़ लीजिएगा और इनके भी सेम है, आप लोग इनके भी सोर्सेज, इफेक्ट, कॉजेज सबके रेमेडीज थोड़े मोड़े पढ़ लीजिएगा कि किस किस के क्या आप लोगों को कैसे कंट्रोल करना है, इनके कारण जानिएगा।
तो सेवनटीन्थ के जो हिंदी के यहाँ पे हिंदी के स्टूडेंट्स भी देख सकते हैं। जैव विविधता का अर्थ और उसकी परिभाषा लिखना है और जैव विविधता के संरक्षण के कारणों का वर्णन करना है। तो आप लोग इसे देख लीजिएगा। सेवनटीन एटीन में आपको पर्यावरण संरक्षण शब्द की व्याख्या कीजिए और विद्यालय में भूमिका की वाक्य। Most important question, most most कह सकते हैं, कभी कभी रिपीट भी हो जाता है, तो आप एक बार प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर से आप लोग क्वेश्चन देख लीजिएगा। नाइनटीन्थ है जैव विविधता के संरक्षण का महत्व बताइए। ट्वेंटी आपका आएगा प्रदूषण की परिभाषा और उसके प्रकार लिखने हैं। नेक्स्ट है आपका सबसे ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन जो आता है वो आता है ट्वेंटी फर्स्ट, वायु प्रदूषण से आप क्या तात्पर्य है, वायु प्रदूषण के स्रोतों का वर्णन कीजिए और उसके कारण, प्रभाव और उपचार। सेम आप लोगों को सारे पोल्यूशन यानी कि जितने भी टाइप्स है आपके प्रदूषण के उस सब के आप लोगों को ये चारों चीज़ें मोस्ट इंपॉर्टेंट है करना, इनसे बाहर आप लोगों से नहीं पूछा जाएगा। और इसको कंट्रोल कैसे किया जाता है, जैसे कि मैंने इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों को भी बोला था, तो वो क्वेश्चन आप लोग जरूर कर लीजिएगा। थर्मल प्रदूषण और उसके स्रोतों, प्रभावों और कारणों का भी आपको वर्णन करना है। नेक्स्ट है आपका मृदा प्रदूषण और ध्वनि प्रदूषण के कारणों का वर्णन करना है। मोस्ट इंपॉर्टेंट सबसे ज़्यादा आपके कॉजेज, इफेक्ट और रेमेडीज ही पूछे जाते हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं ट्वेंटी फाइव। तो ट्वेंटी फाइव में आप लोगों को क्वेश्चन आता है ग्रीन हाउस प्रभाव के अर्थ, कारण और उसके प्रभावों पर चर्चा करनी है। मोस्ट इंपॉर्टेंट आपका ग्रीन हाउस इफेक्ट का आता है, लॉन्ग क्वेश्चन में बहुत ही रेयर पूछते हैं इसमें। नेक्स्ट है ग्रीन हाउस प्रभाव का मुख्य कारण कौन सी गैस है। ये आपके वेरी शॉर्ट में क्वेश्चन आ सकता है कि आपको मेन बताना है रीजन। उसके बाद है अम्लीय वर्षा यानी एसिड रेन को एक्सप्लेन करना है। अम्लीय वर्षा के कारण, प्रभाव और उसकी समस्या पर आपको लिखना है कि क्या-क्या प्रभाव पड़ता है। ग्लोबल वार्मिंग की व्याख्या और जलवायु परिवर्तन, राइट, ये क्वेश्चन भी आता है आप लोगों को। ये जो क्वेश्चन है मैक्सिमम आप लोगों के शॉर्ट में देखने को मिलेंगे दोस्तों, तो इसे अच्छे से कर लीजिएगा। नेक्स्ट आता है आपका पर्यावरण प्रदूषण को नियंत्रित करने के लिए संक्षेप में वर्णन करना है। थर्टी क्वेश्चन है पर्यावरण जागरूकता, पर्यावरण जागरूकता का एक तरीका है। ये लाइन सब पिछले प्रीवियस ईयर का एक क्वेश्चन था जो रिपीट भी हुआ था एक बार उसके नेक्स्ट ईयर, इसलिए मैंने यहाँ पे लाइन डाल दी है। इसके ऊपर क्वेश्चन जरूर लिख लीजिएगा। और इसके बाद पर्यावरण जागरूकता की विशेषता का वर्णन करना है। थर्टी वन है आपका पर्यावरण खतरा और उसके आपदाओं से आप क्या समझते हैं, ये क्वेश्चन भी आपका इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए। और नेक्स्ट मैंने यहाँ पे नोट पे डाल दिया है, शॉर्ट नोट तो आपके एग्जाम में नहीं आते, बट आपके क्वेश्चन में नॉर्मली पूछ लिया जाता है भूकंप के बारे में, पानी की बाढ़ यानी फ्लड आएगा और ओजोन लेयर यानी ओजोन छिद्र के बारे में, इनके आप लोगों को कारण, लाभ और हानि, ये तीनों ही तीनों अच्छे से कर लेना है। ये क्वेश्चन आपके शॉर्ट में आपको देखने को मिल सकते हैं, कभी-कभी ये तीनों मिक्स करके भी आ जाएंगे और एक्सप्लेन इन ब्रीफली भी लिख सकते हैं, संक्षेप में आपको समझाना पड़ेगा। थर्टी थ्री क्वेश्चन है जल संरक्षण को परिभाषित करना है और जल संरक्षण के उपाय कौन-कौन से हैं ये लिखना है। थर्टी फोर्थ है, ये आपका प्रीवियस ईयर का ही क्वेश्चन है, जो आपके बुक में एक टॉपिक है उससे रिलेटेड आपका पूछा जा सकता है। नॉर्मल भी पूछ सकते हैं कि पानी का मुख्य स्रोत क्या है, और ये आपके चार नंबर में पूछा जा सकता है, या फिर बोल दिया जाएगा राइट द टू सोर्सेज, या फिर आपको पानी के कोई भी दो स्रोतों के बारे में लिखना है। वेरी शॉर्ट का एक क्वेश्चन बन सकता है। जल की बढ़ती कमी का कारण बताना है और जल के समुचित उपयोग के लिए सुझाव देना है। तो आप लोग वाटर के ऊपर यानी पानी के ऊपर जब अपना टॉपिक बनाएंगे तो कम से कम ये तीन टॉपिक बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर लीजिएगा। यही चीज़ इंग्लिश वाले, इंग्लिश मीडियम वाले स्टूडेंट्स के लिए भी है कि आप लोगों को ग्रीन हाउस इफेक्ट के मीनिंग, डेफिनेशन और उसके इफेक्ट कर लेने हैं। और उस नेक्स्ट क्वेश्चन में जैसे मैंने बता दिया प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर का है, इसका जान लेना कौन सा, कौन सी गैस होती है जो मेन कारण होती है ग्रीन हाउस इफेक्ट की। 27 एसिड रेन को एक्सप्लेन करना है, उसके कॉजेज, इफेक्ट और उसके प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा, और एसिड रेन पे क्या इम्पैक्ट पड़ता है, ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इनमें से एक चीज़ आपको जरूर देखने को मिलेगी दोस्तों। 28 ग्लोबल वार्मिंग भी बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है और क्लाइमेट चेंज का भी एक क्वेश्चन इसमें मैंने ऐड कर दिया है। नेक्स्ट है 29 describe in brief measure to control environmental pollution, most important question है, लॉन्ग में भी आ सकता है। थर्टीएथ है environmental awareness is a way of environmental awareness. जैसे मैंने आपको पिछले बता दिया कि ये लॉन्ग क्वेश्चन आया हुआ था और रिपीट भी हुआ है, इसलिए मैंने आपको यहाँ पे ये क्वेश्चन ऐड कर दिया जिससे कि आप लोग इसकी भी प्रिपरेशन कर लें। अदरवाइज इन सबके जो भी टॉपिक्स दिख रहे हैं ये मैं अपने क्लासेस में ज़रूर लेकर आऊँगी जिससे कि आपकी काफ़ी हद तक हेल्प हो जाए। Describe the feature of environmental awareness, environmental awareness का आपको फीचर बताना है। नेक्स्ट है what do you mean by environmental hazards and disaster से आप क्या समझते हैं, और अर्थ, फ्लड और ओजोन, इन तीनों को अच्छे से कर लीजिएगा। इसके जैसे मैंने बताया कॉजेज कर लीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। 33 है define water conservation, write the method of water conservation. आपको वाटर कंजर्वेशन के बारे में बताना है और उसके मेथड। लास्ट वन जो आता है आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन में आया था कि आपको what are the main sources of water, पानी का सोर्सेज बताना है और increasing scarcity of water, give suggestion of proper use of water, आपको सजेशन देना है कि पानी को सही तरीके से कैसे यूज़ किया जाता है। तो ये कुछ 34 क्वेश्चन थे जो आपके एग्जाम में आते हैं दोस्तों। pdf के लिए आप मुझे Telegram पे ज्वाइन कर सकते हैं। अभी भी कोई क्वेरी हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स पे कमेंट लिख के बता सकते हैं। अदरवाइज आपकी जो क्लासेस आ रही हैं उनमें ये सारे के सारे आप लोग के टॉपिक क्लियर हो जाएंगे और कितने हद तक आपको कितने बड़े आंसर लिखने हैं उस हिसाब से आपके वीडियो पे लेकर आऊँगी। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और आज की वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। आज की छोटी सी वीडियो बस इतनी ही दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो पे मिलते हैं। Thank you for watching.